दड़का नाखिर क्या है दरशल हम जिसे धग धग कहते हैं उसमें पहली आवाज तो दोनों निले से खुन के तेजी से बाहर निकलने के सुरुआत में उनके दोनों उपरी बॉल बंद होने की होती है और इसके दुरंत बाद दुसरी धक दोनो निले से खुन बाहर निकल जाने के बाद नीचे वाले दोनों बॉल बंद होने की है यह दोनों धक धक के बीच समय अंत्राल कम होने की वज़े से यह दोनों आवाजे एक साथी आती महसूस होती है इन्वाई से पहली आवाज थोड़ी हल्की वर दूसरी तीखी होती है घान से सुनने पर ये आवाजे धक-धक के बजाए नौ टप जैसे सुनाई देती है इस पुरी प्रक्रिया में एक सेकेंड के दस्वे हिश्चे से भी कम समय लगता है इसके बाद आलिन में खुन भरने का सिलसिला सुरू हो जाता है इन्सानी दिल समाने स्थिती में और सतन एक मिनट में बहतर बार धड़कता है जब हम कसरत ब्यगर कर रहे होते हैं दौड रहे होते हैं तो दिल की धड़कन एक मिनट में 150 पार तक पहुच जाती है जब सरील बुखार से तप रहा हूँ या हम आवेश में हूँ या डर रहत से रोमांस या रोमांस चैसी भावनाओं से गुजर रहे हूँ तब भी दिल के धड़कन अपनी समानिय गती में खासी तेज हो जाती है जब सुनकर आपको लग रहा होगा कि इंसानी दिल कितनी तेजी से धड़कता है लेकिन अन्य जीवों से तुलना पर दिखेगा कि हमारी क्या ओकात है चुहे का दिल समानिय वस्था में एक मिनट में 500 बार धड़कता है पर दुसरी ओर हाथी का दिल एक मिनट में सिर्फ 25-30 बार ही धड़कता है सवाल यह है कि वो कौन से प्रक्रिया है जो दिल को लागातार इतिन दक्षिता के साथ चलाती है यहां इस विश्य में बहुत गहराई में जा पाना तो संभव नहीं है लेकिन इतना तो सपस्थ है कि दिल के मास्पेशूं को विध्यूत आवेगों के जर्ये सिकुडने के संदेश लागातार करंबत तरीके से मिलते रहते हैं ये विद्यूत समेक कहीं बाहर से नहीं आते बलकि दिल के अंदर ही पैदा होते हैं विद्यूतीय तरंगे उथपन करना दिल का अपना विशेश कुन है ये विद्युत्य सम्वेक विश्यत तरह की कोशिकाओं की छोटे-छोटी गुच्छों की एक गठान जिसे साइनो एडिनल नोट या एस मोड करते हैं ये उत्पन होते हैं नाम से ही जाहिर हो जाता है कि इस ए नोट दाहिने एंट्रियम यानि आलिंद में स्थित होता है ये कोशिकाओं खास तरह के रेश्यदार दन्तूओं के जर्ये दिवरतर दर्से आवेक को आलिंद के सब हिसों की और प्रसारित करती है इसलिए अक्सर इन्हें दिल का कुद्र करता है जैसे ही एक सम्वेक इस नोट पर उत्पन होता है वह तुरंधी दिल के दोनों आलिंदों में एक लैबत तरीके से संकुचन उत्पन करता है इस संकुचन की वज़े से आलिंद में इकठा खून जाहां हिर्दय की बड़ी काट दिखाई देती है हिर्दय खोखले मा कुछ दबाव पर पंपिंग नहीं कर सकते निजले दो प्रकोस्ट निले कहलाते हैं इनकी दिवार मोटी होती है और इसलिए इन प्रकोस्टों में खून भरने के लिए दबाव लगाना पड़ता है कि यह खून को काफी दबाव में आगे बढ़ा सकते हैं दाये आलिंद मे पूरे सरीर में खून आता है जब्कि बाये आलिंद में मात्रफेफ्णों से ये दोनों आलिंद एक सात सांकुचित होते हैं और इंका पुर्णीय लोग में परीश करता है दाया निल्य क्धूल या विद्यूत संवेग नहीं पहुंच पाए हैं निरयों में संवेग पहुंचाने के लिए एक दुसरी अवस्था भी होती है एक खास किस्म की कोशिकाओं का समूह जिसे इस नाम से ही असपस्थ होता है कि यह कोशिकाओं आलिंद वह इस दिल की खाड़ी काट के जरिये दिखाया गया है विद्वत संवेग इस इस नोड से निर्मिद होते हैं जिनकी वजह से दोनों आलिंदों में संकुचन शुरू हो जाता है साथ ही यह संवेग एवी नोड को अभी प्रेरिद करते हैं कि वह अभी ऐसे ही संदेश निलयों में भेजने का काम करे में फल्सवर दिल के सेंसीच में समकुचन सुरू हो जाता है चित्रे में दोनों नोट तो दिखाए ही गये हैं साथ में दिल के विभीन हिसों पर लिखे गये अंकों को दर्शाया भी गया है जैसे ही एस नोट को चला आवेस एवी नोट तक पहुचाता है वहां मौज़द को सिकामों का समूर भी उतेजित होटता है परन्तु अब तब तक आगे संविक जारी नहीं करता जब तक आलिंद दोनों निलय को खुण से भर न दे जैसे ही निलय खुण से भर जाए एवी नोट निलय के सभी हिसों को वैसे ही विशेश रिष्टेदार रिशेदार तंतुओं के जरिये दिवरता से संकूचन कस संदे तक एक उत्व होकर पूरे हिड़ने को सक्रिय करता है और फिर खत्म हो जाता है जब आलिंद खून से पूरी तरह बहत जाये एक चक्रफूरा हो जाता है इसके फोरन बात फिर से चक्र शुरू हो जाता है एसे नोट से संकूचन के लिए समय उत्पन होता है आलिंद को संकूचन के संकेत पहुचाते हैं और यह संकेत एवी नोट तक पहुचता है इस बीच आलिंद से खुन निलय में पहुच जाता है फ्रेरित एवी नोट से उत्पन संदेश निलय को संकूचित करते हैं जिसमें कोन धव procurement दिया जाता है साथ invalid में मूलख भरने लगता है इस प्रकार दूसरे चक्र कुरा हो जाता है इस तेरा करमबा तरिके से अपनी लेऊं सिक्षो्डिना फैलना चलता रहता है हाइब तक नोओं स्य कोड़ों लया में धड़क सकता है लेकिन उसकी लया को शरिर के जरुरत के हिसाब से बदलने के लिए संकेट कहां से मिलते हैं केद्रियां तंत्री का तंत्रे में शामिल मिमपेटिक तंत्रिकाएं ना केवल धड़कनों की गती को बढ़ाने के संकेत देती है बलकि रग्द दबाव को बढ़ाने के संकेत भी दिल तक पहुचा सकती है इसी तरह पैरा सिंपेथेटिक तंत्रिकाएं रक्त दाप वर धड़कनों की गति को कम करने जैसे संदेश लेकर आती है साइध यही दिल का काम को परवाईद करने वाला बारी हस्तचेव है दिल के धड़कन को महसुस करने के लिए कई तरीकों में स्टेथेसकोप से सुनना, नफज, पकरना आधी तो है ही एक और तरीका आपको भी आ रहा होगा जिसे ECG यान इलेक्ट्रोकाडियोग्राम कहते है इस तरीके में रिदे की पेशियों की कोशिकाओं में आईनों के बहाओ को नापा जाता है सरेर के जरुरतों को पूरा करने के लिए समय समय पर कृत्रिम अंगों का सहारा भी लिया जास रहा है इसी कड़ी में कृत्रिम दिल भी बनाया गया 1969 में पहली बार किसी इंसान को कृत्रिम दिल लगाया गया था कृत्रिम दिलों के बाजार में एक ब्रांड का नाम जार्विक सेवन था उस समय तक जो लोग इस दिल के अच्छे परिनामों को लेकर उत्साहित थे लेकिन कुछ और परिक्षनों के बाद यह कहा जाने लगा कि जार्विक सेवन इंसानों को लंबी जिन्दगी देने के बजाए उन्हें चल्दी मुक्ती का मार्क दिखा रहा है इसके बाद 1990 में दिल पर पावंदी लगा दी गई दूसरे इंसान के स्वस्थ दिल को बीमार दिल की जगर लगाया जाए 1963 में पहली बार ऐसी कोशिद की गई थी और मरीज 18 दिनों तक जिन्दा भी रहा था तब से अब तक काफे तकनिकी बदला हो गए है और क्रिद्रिम दिल इस्तेमाल करने की संभवनाएं भी खुल गई है माना अंगों के प्रत्यार ओपन को लेकर नैती का नैती की बहस की बीच 1969 में पहली बार एक मरीज को क्रिद्रिम दिल लगा गया और वह तीन दिन तक जिन्दा भी रहा फिर भी यह बात उलेखिये हैं कि गरिद्रिम दिलो ने एक तक्रिक की रूप में नया मार्क प्रसिस्त किया है तो हमारे ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं और लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करना न भूले और नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर प्रेस करें ताकि हमारी नए वीडियो सबसे पहले आप तक पहुचे धन्यवाद